जुका हुआ जाट और तूटी हुई खाट किसी काम की नहीं है ये बयान सत्यपाल मलिक ने दे दिया है और वो भी देश के उप राश्ट्रपती जगदीब धनकड पर दरसल बीते दिनों जब संसद में शितकालिन सत्र चल रहा था उस वक्त जगदीब धनकड की मिमिक्री का मामला सामने आया टीमसी के नेता ने किया और उसके बाद पूरे देश में इस पर सियासत बजी कि वाइस प्रसेडेंट का यह अपमान है वो प्राश्वपती का यह बहुत बड़ा अपमान किया गया है उनकी मिमिक्री करके और वहाँ पर कई और संस्ट जो तमाम सांसत थे व मरिष्ट अदिवक्ता कपिल सिब्बल ने एक इंटर्व्यू किया है सत्यपाल मलिक का और यह कोई पहली बार इंटर्व्यू नहीं हुआ है सत्यपाल मलिक का इससे पहले राहूल गांदी ने भी सत्यपाल मलिक का एक इंटर्व्यू किया सत्यपाल मलिक जोकी मोधी सरकार क सबसे बड़े विरोधियों में गिने जाते हैं वही तेवर वही आक्रमक अंदाज एक बड़ फिर कपिल सिब्बल के इंटर्व्यू में भी उनका दिखा और उन्होंने कहा कि जगदीब धनकर ने जो बात कही कि जाट समाज का अपमान किया गया है मिमिक्री करके तो उन्हों कुछ कहा है सत्यपाल मलिक ने विख जबने काणते नहीं जाट को यह जो धनकर है वेसे तो मैंने कहा कि इनका कोई काम जाट वाला नहीं है जाटों में यह कहा जाता है कि जुका हुआ जाट टूटी हुई खाट, किसी काम के नहीं, ये जब मिलते हैं तो ऐसे मिलते हैं टोटल सरेंडर करके। में मिक्री उनकी खुद की जो हरकते हैं उनकी कर रहे थे जाटों की तो नहीं कर रहे थे गुर्टलवे सत्यपाल मलिक लगातार मोधी सरकार पर सवाल उठाते रहते हैं और अब उन्होंने उपराश्टपती जगदीब धंकर को ले करके ये बयान दिया है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24